सादर प्रणाम सभी को। मैं Neerja चौधरी एक बार फिर आपके अपने चैनल में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करती हूँ। हम इतिहास में पढ़ रहे थे आधुनिक भारत के इतिहास को, यानी कि आधुनिक इतिहास को। हमने पिछले वीडियो में बात की थी जो सहायक संधि है उसकी, यानी कि वेलेजली के द्वारा जो सहायक संधि की नीति बनाई गई थी, हमने उसके विषय में पढ़ा था, उसके गुण और दोषों के विषय में पढ़ा था। साथ ही हमने बात की थी मैसूर के चौथे युद्ध के विषय में। हमने कहा था मैसूर का जो चौथा युद्ध होता है टीपू सुल्तान के बीच में और अंग्रेजों के बीच में, जिसमें अंग्रेज जीतते हैं और युद्ध के जो परिणाम आते हैं वो सौ प्रतिशत अंग्रेजों के फेवर में आते हैं। लेकिन एक नुकसान ये होता है, जो मैसूर का राज्य था वो राज्य तीन भागों में बट जाता है, यानी कि वो राज्य छोटा हो जाता है और शक्तिहीन हो जाता है। क्रम को आगे बढ़ाएँगे और हम बात करेंगे आज टीपू सुल्तान का मूल्यांकन से शुरुआत करेंगे आज अपनी जो वीडियो है या अपना जो कंटेंट है उसकी। देखिए, जो टीपू सुल्तान है, टीपू सुल्तान हमने कहा कि अगर लंबे समय तक, जैसा कि लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि अगर लंबे समय तक रहता तो हो सकता है इतिहास कुछ अलग होता, क्योंकि वो एक ही विजन के साथ था और लास्ट टाइम तक उसने अंग्रेजों का अधीनता जो है वो स्वीकार नहीं की थी और उसे लगता था कि मैं अंग्रेजों को भारत से बाहर निकाल फेंकूंगा। और फाइनली क्या होता है, जो मैसूर का चौथा युद्ध होता है इनके बीच में, उसमें टीपू सुल्तान की मृत्यु हो जाती है। तो एक देशभक्त व्यक्ति है टीपू सुल्तान। इतिहास में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण स्थान है इसका, अंग्रेजों का कट्टर शत्रु है और प्रयास करता है पूरे तरीके से कि भारत से उखाड़ फेंके अंग्रेजों को। इस संदर्भ में पैट्रिक का एक कथन है जो टीपू सुल्तान के विषय में कहा जाता है। देखिए, इतिहास में क्या है, जो भी कुछ इतिहासकारों के कथन है, कई बार वो कथन है बहुत ज्यादा बायस वाले, यानी कि इतिहासकार कई बार ओपन दृष्टि के आधार पर इतिहास नहीं लिखते हैं, वो बायस होते हैं। जैसे पैट्रिक की हम बात करें, पैट्रिक की बात करें तो पैट्रिक के अनुसार जो टीपू सुल्तान है वो एक निर्दयी और अत्याचारी शासक है और उसका दृष्टिकोण बहुत ही ज्यादा कुंठित है। अब कुंठित दृष्टिकोण संभवतः इसलिए कहा गया होगा क्योंकि आ, उसने अंग्रेजों की जो नीति थी उस नीति के अनुसार काम नहीं किया, तो पैट्रिक को शायद ऐसा लगा होगा कि जो टीपू सुल्तान है वो कुंठित दृष्टिकोण का व्यक्ति है। लेकिन अगर हम अपनी दृष्टि से देखें तो टीपू सुल्तान एक योग्य व्यक्ति है, उसमें आ, ऐसे गुण है कि वो अंग्रेजों से अकेले लोहा लेने के लिए तैयार है, उसमें एक डिटर्मिनेशन है कि मैं अंग्रेजों को भारत से बाहर निकाल फेंकूंगा। अलग अलग कथन है जो कि टीपू सुल्तान के संदर्भ में इतिहासकारों के अच्छे कथन नहीं कहे जा सकते, मीन्स नकारात्मक कथन है। जैसे विल्सन का एक कथन है, विल्सन ने ये कहा कि हैदर अली को शायद ही कभी गलती करता, यानी कि मतलब हैदर अली के विषय में ये कहा कि हैदर अली शायद ही कभी गलती करता, लेकिन टीपू सुल्तान कभी भी सही रास्ते पर नहीं चलता था। बहुत अत्याचारों की वजह से उसकी प्रजा के जो हिंदू थे, उसके शासन से घृणा करते थे और उसकी कठोरता और ज़्यादा बढ़ती चले जाती थी और धीरे धीरे करके जो टीपू सुल्तान है वो कट्टर होता चला गया, बर्बर होता चला गया। लेकिन कुछ ऐसा भी मानते हैं कि जो टीपू सुल्तान है, उसमें अदूरदर्शिता का अभाव था। उसने अपने पड़ोसी राज्यों की सहायता प्राप्त नहीं की, बल्कि दूरस्थ क्षेत्रों से, जैसे फ्रांस से या अरब से या कुस्तुनतुनिया से, इन क्षेत्रों से उसने सहायता प्राप्त करने की कोशिश की। इसीलिए मैसूर में एक लाइन प्रचलित है, यानी कि कहना चाहिए एक लोकोक्ति प्रचलित थी, हैदर जन्मा था साम्राज्य निर्माण के लिए, टीपू पैदा हुआ था उसके विनाश के लिए। यानी कि टीपू सुल्तान को संभवतः ऐसा करना चाहिए था जो उसके पड़ोसी राज्य थे, उन राजाओं से अपने मैत्रीपूर्ण संबंध बनाने चाहिए थे, लेकिन उसने ऐसा ना करके उसने क्या काम किया, जो विदेशी राजा हैं उनके साथ सहायता प्राप्त करने का प्रयास किया। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो टीपू सुल्तान की कुछ इतिहासकार आलोचना करते हैं तो आ, कभी उसकी प्रशंसा ही नहीं की गई, लेकिन कुछ इतिहासकार ऐसे भी हैं जो उसकी प्रशंसा करते हैं। प्रशंसा में ये कहा गया है कि जो टीपू का राज्य है खूब बसा हुआ था और उसने उर्वर प्रदेशों की अच्छी खेती होती थी, मैसूर राज्य की सेना में अनुशासन था, राजभक्ति थी जो कि प्रशंसनीय है, और टीपू कठोर और स्वेच्छाचारी शासक था, लेकिन अपनी प्रजा के सुख दुख का वो सदैव ध्यान रखता था। लेफ्टिनेंट मूर ने भी कहा है, जब कोई पर्यटक किसी अपरिचित देश में भ्रमण करते हुए उसको भलीभांति खेती से भरपूर परिश्रमी प्रजा से आबाद नए बसाए शोभायमान व्यापार या नगरों के विषय में देखता है तो इससे पता चलता है कि उस राज्य में कितना सर्वो सर्वतोमुखी विकास है, और ये सर्वतोमुखी विकास ही बताता है कि वहाँ की जनता या वहाँ की जो प्रजा है वो कितनी ज़्यादा सुखी है। तो ये था टीपू सुल्तान के विषय में जो मिसलिनियस जो विचार हैं इतिहासकारों के। अब बात कर लेते हैं वेलेजली की जो अवध के साथ संधि होती है उसके विषय में। देखिए, अवध के साथ जो वेलेजली की संधि होती है, वेलेजली ने अवध को एक योजना के तहत अंग्रेज़ी राज्य में मिला लिया है। वहाँ उसने जो राजा है उस पर आरोप लगा दिया है कि वो कुशासन कर रहा है, यानी कि शासन अच्छा नहीं कर रहा है, और ये भी बहाना किया कि राज्य पर जमान शाह का आक्रमण होने वाला है, यानी कि उसे भयभीत करने का प्रयास किया कि जमान शाह राज्य पर आक्रमण करने वाला है और उसको अपनी सेना भंग करके अंग्रेज़ी सेना में वृद्धि करनी चाहिए, जिससे जमान शाह के आक्रमण को रोका जा सके। मतलब एक डर दिखाया जमान शाह का और उसके सामने सेना का प्रस्ताव रख दिया। लेकिन जो अवध का नवाब है वो इस बात के लिए तैयार नहीं हुआ। तो इस पर क्या हुआ, वेलेजली को अच्छा नहीं लगा, वो उससे नाराज हो गया और वेलेजली ने उसको गद्दी का परित्याग करने का एक आदेश दे दिया। मतलब उसे ये कह दिया कि तुम गद्दी से हट जाओ। फाइनली क्या होता है, ये बाध्य हो जाता है अंग्रेजों के जो उसके द्वारा कृत्य किए जाते हैं उनसे, और 1801 में उसने सहायक संधि को यहाँ पर स्वीकार कर लिया होता है। तो इस तरीके से डरा धमका के, भय दिखा के अंग्रेजों ने अवध के नवाब को भी अपनी ओर मिला लिया है। यहाँ पर क्या होता है, जो पहली शर्त, जैसा अभी हमने कहा कि उससे कहा गया कि अपनी सेना का विघटन कर दे और अंग्रेजी सेना में वृद्धि हो जाए, तो यही पहली शर्त यहाँ पर रखी गई कि अवध की सेना का विघटन कर दे, कर दिया गया और जो अंग्रेजी सेना है उस अंग्रेजी सेना में यहाँ पर वृद्धि कर दी गई। अब यहाँ पर क्या था, अंग्रेजी सेना के व्यय का दूसरा प्रश्न था, जैसा कि और समय हमने अन्य राज्यों से संधि के विषय में पढ़ा ही है। अंग्रेजी सेना के व्यय के लिए अवध राज्य का आधा भाग अंग्रेजों को देना पड़ा, यानी कि इस आधे भाग से जो अंग्रेजी सेना वहां रखी जा रही है उसका खर्चा चलेगा। फिर है नवाब के दरबार में एक रेजिडेंट यहाँ पर नियुक्त किया गया। रेजिडेंट या रेजिमेंट जो भी यहाँ पर है, मैं बा, हम बार बार यही कहते हैं, लिखा हुआ है, नियुक्त किया गया, यानी कि एक अंग्रेज वहां पर रखा गया और उसके जो अवध के आंतरिक मामले हैं उन आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप का अधिकार दे दिया गया, यानी कि वो अवध के आंतरिक आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप कर सकता था। अब बात करें संधि का क्या महत्व था। देखिए महत्व की अगर हम बात करें, महत्व इसका एक तरफा ही था। क्यों? क्योंकि जो ये संधि की गई इससे जो लाभदायक ये सिद्ध हुई तो केवल केवल अंग्रेजों के लिए ही ये लाभदायक सिद्ध हुई। अब जो कंपनी है, कंपनी का पूरे तरीके से अवध पर नियंत्रण हो गया है, यानी कि पूर्ण अधिकार हो गया है कंपनी का अवध पर। ठीक है, जो नवाब है, जैसा पहले भी हम पढ़ते गए, वो शक्तिहीन हो गया है। जो शक्तिहीन हो गया है तो धीरे धीरे वो विलासी भी हो गया है और अंग्रेजों के हाथ की वो एक पपेट यानी कि कठपुतली बन के रह गया है। अब यहाँ पर क्या होता है कि अगर हम बात करें वेलेजली की, तो वेलेजली ने कंपनी के हित के समय अकेले जो उसके अधीनस्थ की भावनाएं थी या स्वार्थ थे उन पर कोई भी ध्यान नहीं दिया और उसने ऐसा करते समय ना तो अपने धैर्य का परीक्षण दिया, ना सहिष्णुता और ना ही उदारता, किसी तरीके की इस तरीके की उसने यहाँ पर अपने व्यवहार में परिलक्षित नहीं होने दिया। अब बात करते हैं मराठों के साथ जो वेलेजली की संधि होती है उसके संदर्भ में। देखिए मराठों के साथ जो वेलेजली के द्वारा संधि की जाती है वहां होता है द्वितीय मराठा युद्ध।
ठीक है, द्वितीय मराठा युद्ध जो होता है वो है 1802 की घटना, यानी कि 1802 में होता है। टीपू सुल्तान से निपट चुका है अब वेलेजली। अब वो सोचता है कि मराठों की शक्ति को नियंत्रित करने का प्रयास किया जाए, यानी कि मराठों को भी अपनी संधि में बांध लिया जाए। अब धीरे धीरे ये क्या करता है, सोचता है कि मराठों के जो राजनीतिक मामले हैं उनमें हस्तक्षेप करना शुरू किया जाए। अब ये हस्तक्षेप करने के लिए <clears throat> एक उसे अवसर की तलाश थी और भाग्य देखिए कि उसे ये अवसर मिल भी गया है। ठीक है, फाइनली क्या होता है, एक बार नाना फडणवीस है, नाना फडणवीस की मृत्यु हो जाती है। नाना फडणवीस की विशेषता ये है कि बहुत अच्छे राजनीतिज्ञ हैं और दूरदर्शी राजनीतिज्ञ थे। ठीक है, अब क्या होता है, जब तक नाना फडणवीस जिंदा थे तब तक नाना फडणवीस ने ही जो मराठों के बीच में आपसी वैमनस्य चल रहा था, आंतरिक कलह चल रही थी, वो कलह को इन्होंने दबाए रखा, यानी कि उस कलह को सफल होने ही नहीं दिया। अब जब नाना फडणवीस की यहाँ पर मृत्यु हो गई है, नाना फडणवीस की मृत्यु के बाद जो मराठा संघ है, इस मराठा संघ में एक भी ऐसा व्यक्ति नहीं बचा था जो इन सभी मराठा सरदारों को एकता के सूत्र में बांधे रख सके। इधर क्या है, जो अलग अलग थे उनमें थे एक दौलत राव सिंधिया, दौलत राव सिंधिया थे, जसवंत राव होलकर थे, जसवंत राव होलकर, ठीक है, पेशवा बाजीराव द्वितीय थे, बाजीराव द्वितीय। तो ये क्या है, मुख्य रूप से शक्ति के लिए इनमें आपस में संघर्ष चल ही रहा था। पेशवा और जो ये होलकर थे, पेशवा और होलकर पेशवा पेशवा ने सिंधिया के साथ मिलकर होलकर पर यहाँ पर आक्रमण करने का प्रयास किया, यानी कि पेशवा सिंधिया ने इसके होलकर के अगेंस्ट एक संयुक्त मोर्चा बनाया। ये दोनों मिल गए और इन दोनों ने मिलकर होलकर को समाप्त करने के लिए एक संयुक्त मोर्चे का निर्माण किया। अब क्या होता है, जब ये संयुक्त मोर्चा बन जाता है, 1802 की ही बात है लेकिन अक्टूबर की बात है, होलकर ने पूना पर आक्रमण कर दिया और जो पेशवा और सिंधिया की जो ये संयुक्त सेना है इनको हरा दिया और होलकर का अधिकार हो गया है यहाँ पर पूना पर। अब जो पेशवा है, ये पेशवा भाग जाता है और बेसिन में अंग्रेजों की शरण में चला जाता है। अब क्या होता है, अंग्रेज तो ये चाह ही रहे थे। अब क्या होता है, पेशवा और अंग्रेजों के बीच एक बेसिन में संधि होती है। संधि क्या होती है, जिसके अनुसार जो बिंदु रखे गए, वो ये थे कि पेशवा अंग्रेज़ों की अनुमति के बिना किसी भी राज्य में संघर्ष ना करे और अंग्रेज़ों ने बाजीराव के क्षेत्र को यहाँ पर सुरक्षित रखने का वादा कर दिया। वही जो सहायक संधि के अंतर्गत इनकी नीतियाँ रही, वही यहाँ पर फुलफिल हुई। अब अंग्रेज़ों ने साठ हज़ार सैनिकों के स्थायी रूप से बाजीराव के क्षेत्र में रखने का आश्वासन दिया और उनके खर्च के लिए बाजीराव से छब्बीस लाख रुपया वार्षिक के रूप में लेने लगा। ठीक है, छब्बीस लाख रुपया यहाँ पर लिया जाने लगा। अब क्या हुआ? जो पेशवा बाजीराव है, उसने साथ ही साथ ये वादा भी किया कि जो अंग्रेज़ विरोधी यूरोपीय जाति हैं, वो उनके अगेंस्ट यहाँ पर कोई भी नौकर नहीं रखेगा, यानी कि कोई भी सेवक को वो नियुक्त नहीं करेगा। निज़ाम और गायकवाड़ के विवाद में पेशवा अंग्रेज़ों की मध्यस्थता को स्वीकार भी करेगा, ये भी इसने यहाँ पर कहा। यानी कि अंग्रेज़ों को जिस अवसर की तलाश थी, वो अवसर खुद मराठों ने उन्हें दे दिया था। अब अन्य सहायक संधियों की अगर अपेक्षा हम बात करें, जो बेसिन की संधि हुई थी, ये बेसिन की संधि ज़्यादा महत्वपूर्ण थी। देखिए, बेसिन की संधि क्यों ज़्यादा महत्वपूर्ण थी? क्योंकि ये संधि एक राज्य के साथ ना होकर राज्य के एक संघ के साथ हुई थी। तो इसलिए ये संधि क्या थी? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थी। पेशवा मराठा संघ का अध्यक्ष है, ठीक है? तो जब मराठा संघ का अध्यक्ष अंग्रेज़ों की बात मानने को राज़ी है, उससे संधि कर लिया है तो पूरा मराठा संघ उसके लिए बाध्य हो गया है। अब संधि के पहले की अगर हम बात करें, जैसा कि सिडनी ने कहा है कि भारत में एक अंग्रेज़ी साम्राज्य था और वो अब भारत का अंग्रेज़ी साम्राज्य हो गया। इस संधि के बाद भारत के चारों राज्यों की राजधानियाँ जो थी, जो प्रमुख चार राज्य थे, जैसे कि लखनऊ, हैदराबाद, मैसूर और पूना, ये चारों राज्य में अब अंग्रेज़ी दूत भी हैं और अंग्रेज़ी प्रतिनिधि भी हैं। तो अब अंग्रेज़ों का जो साम्राज्य, जो वेलेजली लेके आया है साम्राज्यवाद की नीति, वो साम्राज्यवाद की नीति आगे बढ़ चुकी है और मैसूर के चार प्रमुख राज्य या मैसूर के जो प्रमुख राज्य हैं वो उन पर, या भारत के कहें जो प्रमुख राज्य हैं उन पर अब इनका नियंत्रण हो गया है। अब जो इस युद्ध की अगर हम जो मेन इंसिडेंट रहे हैं या मुख्य घटनाएँ रही हैं, उन मुख्य घटनाओं की अगर हम बात करें तो सबसे पहले देखिए, जो बेसिन संधि की जानकारी जब पहुँचती है सिंधिया और भोसले के पास, तो सिंधिया और भोसले बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं इस संधि के विषय में सुनकर। सिंधिया ने अपने गुस्से को यहाँ पर प्रकट कर किया और उसने कहा कि बेसिन की संधि ने तो मेरे सिर की पगड़ी ही उतार दी। लेकिन इस घड़ी में भी बात करें अगर मराठा सरदारों की, तो मराठा सरदारों में किसी तरीके की एकता की स्थापना नहीं हुई। अब उधर मराठा सरदार जो गायकवाड़ और होलकर हैं, ये हो गए हैं अलग अलग ठीक है? ये अलग ही रहे इस चीज़ से। और वेलेजली ने मराठों की फूट का बहुत फ़ायदा उठाया और उधर सिंधिया है, भोसले है, इनके विरुद्ध यहाँ पर क्या कर दी गई है? युद्ध की घोषणा कर दी गई है। उधर जो दक्षिण भारत में बात करें तो आर्थर वेलेजली के नेतृत्व में एक अंग्रेज़ी सेना ने सिंधिया और भोसले की संयुक्त सेना पर यहाँ पर आक्रमण कर दिया है। तो असाई का युद्ध होता है। इस असाई के युद्ध में यहाँ पर 1803 की घटना है। 1803 में यहाँ पर असाई के युद्ध में इन्हें जो सिंधिया भोसले की संयुक्त सेना है, उसे पराजित भी कर दिया जाता है। अब अंग्रेज़ों के पास देवगांव की संधि की जाती है इनके द्वारा। ठीक है? सिंधिया ने और भोसले ने यहाँ पर आ, क्या कहना चाहिए जब हार हो जाती है तो आर गाँव की एक संधि आर गाँव के युद्ध में दो भोसले की जो हार हो जाती है तो उसके बाद फाइनली क्या होता है असाई में जब ये हार जाता है तो एक संधि होती है। ठीक है? अब क्या होता है जब युद्ध में हार हो गई है और आर गाँव के युद्ध में भी भोसले की हार हो गई है तो फाइनली देवगांव की इनको संधि करनी पड़ती है। अब इस संधि के अनुसार क्या होता है? कटक और बालासोर, ये वाले प्रदेश चले जाते हैं किसके पास? अंग्रेज़ों के पास। ठीक है? अंग्रेज़ों के पास चले गए। तो नागपुर में ब्रिटिश रेजिमेंट रखना इन्होंने स्वीकार कर लिया था और किसी भी अंग्रेज़ विरोधी को अपने यहाँ नौकर नहीं रखेगा या किसी भी सहायक को यहाँ पर स्वीकार नहीं करेगा। तो इस तरीके से जो अन्य शर्तें थी, वो सारी शर्तें इनके द्वारा मान ली जाती है। अब उत्तर भारत की ओर जो कदम बढ़ाए थे अंग्रेज़ों ने, वो उत्तर भारत की ओर बढ़ते हुए कदमों को भी लगातार सफलता मिलती जा रही थी। वेलेजली की जो नीतियाँ थी, लगातार सफल होती जा रही थी। उधर जनरल लेक है, उसने अलीगढ़, दिल्ली, मथुरा, आगरा, इन सब पर अपना अधिकार कर लिया था। अलीगढ़ है, दिल्ली है, मथुरा है, आगरा है। अब आप अगर इस चीज़ को मैं दो मिनट के लिए यहाँ रोकूं, दो मिनट भी नहीं कहूँगी, बहुत ये हो जाएगा मतलब कुछ समय के लिए रोकूं और एक आप इमेजिन करिए कि जब अंग्रेज़ भारत के भीतर प्रवेश करते हैं, जब पहली बार वो आते हैं, केवल एक व्यापार करने आते हैं। ठीक है, जब हमने जहांगीर के टाइम पर पढ़ा था, हमने कहा वो व्यापार करने आते हैं, लेकिन जो हमारे भारतीय राजा हैं धीरे धीरे करके अंग्रेज़ों ने यहाँ पर पैर पसारने शुरू कर दिए, यहाँ की राजनीति में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया, शासन प्रबंधन में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। और अब जो हम इतिहास का क्रम पढ़ रहे हैं, इस इतिहास के क्रम में देखिए, व्यापार तो एक तरफ़ रह गया, अब उनका साम्राज्य स्थापित करने का जो मोटिव था वो प्राइमरी हो गया है। यहाँ पर क्या हुआ है कि जो अंग्रेज़ हैं, अब लगातार अलग अलग जो भारतीय राज्य हैं, भारतीय क्षेत्र है, उन पर अपना अधिकार जमाते जा रहे हैं और पूरी राजनीतिक सत्ता को अपने हाथ में वो करते जा रहे हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, भोसले के बाद जो सिंधिया की सेना है, सिंधिया की सेना लासवाड़ी के युद्ध में हार जाती है और सिंधिया ने भी फाइनली क्या कर, किया होता है, यहाँ पर सुरजी अर्जुन गाँव की एक संधि की होती है इनके अंग्रेज़ों के साथ। इसको संधि के अनुसार गंगा यमुना का जो दो आब है और उधर दिल्ली आगरा क्षेत्र है, बुंदेलखंड का कुछ भाग है, भड़ोच और अहमदनगर का दुर्ग है, बुंदेलखंड, भड़ोच और अहमदनगर का जो दुर्ग है और गुजरात के कुछ ज़िले हैं, गोदावरी तट के कुछ क्षेत्र हैं, ये सारे क्षेत्र सौंप देने पड़ते हैं अंग्रेज़ों को। तो ये जब अंग्रेज़ों को क्षेत्र सौंप देने पड़ते हैं सिंधिया के द्वारा, सिंधिया के द्वारा लासवाड़ी की जो संधि की जाती है उसकी हम बात कर रहे हैं अंग्रेज़ों के साथ। वही होता है, किसी भी यूरोपीय नागरिक को अंग्रेज़ों के अगेंस्ट यहाँ पर अपने यहाँ नौकर नहीं रखेगा और सहायक संधि पर हालाँकि उसने हस्ताक्षर नहीं किए थे, लेकिन अंग्रेज़ों ने भी उस चीज़ के लिए उसे बहुत ज़्यादा मजबूर नहीं किया। अब सिंधी जो संधि है ये जो करी गई थी, यहाँ ब्रिटिश शासन की बात करें हम तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस संधि के माध्यम से ही अंग्रेज़ों को राज्य विस्तार में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। ठीक है, इन संधियों के माध्यम से ही हम कह सकते हैं जो अंग्रेज़ हैं पूर्ण रूप से भारत के स्वामी बन गए हैं, सारी सत्ता उनके हाथ में आ गई है। अब क्या होता है, बात करते हैं क्रम की आगे जसवंत होलकर से युद्ध की। अभी क्योंकि जसवंत होलकर बचा है यहाँ पर, जसवंत क्योंकि भोसले और सिंधिया के साथ तो संधि हो ही गई है। अब बात करते हैं जसवंत होलकर की। सिंधिया और भोसले की अब हार हो गई है। अब एक प्रस्ताव रखा जाता है अंग्रेज़ों के द्वारा जसवंत होलकर के सामने कि लेकिन जो जसवंत होलकर है वही जो संधि का प्रस्ताव है वही रखा जाता है, लेकिन उस संधि के प्रस्ताव को जसवंत होलकर मना कर देता है। अब उसने क्या कहा कि अंग्रेज़ों के कुछ मित्र हैं, जैसे जयपुर के जो राज्य हैं उनमें लूटपाट करनी शुरू कर दी है, जयपुर राज्य में लूटपाट शुरू कर दी है। फाइनली क्या होता है, 1804 की बात है, अप्रैल 1804 की बात है, अंग्रेज़ों ने इसके अगेंस्ट युद्ध की घोषणा कर दी है होलकर के विरुद्ध। तो शुरू में तो क्या होता है, होलकर ने अंग्रेज़ी सेना को मतलब बुरे तरीके से हारने पर मजबूर कर दिया, मतलब पराजित कर दिया। लेकिन बाद में दो क्षेत्र हैं जिन पर, जैसे फर्रुखाबाद का क्षेत्र था और डींग, इन युद्धों में वो पराजित होता है और फाइनली होलकर भरतपुर के जाट राजा के यहाँ शरण लेता है। ठीक है, जाट राजा के यहाँ शरण लेता है तो लेक ने भरतपुर के जो दुर्ग हैं उनको जीतने के लिए प्रयास किया और 1805 में यहाँ पर, मतलब 1805 के मध्य की अगर हम बात करें तो लगभग चार बार आक्रमण किया गया, लेकिन ये असफल रहता है।
यहाँ पर क्या होता है, इनके बीच में युद्ध चल ही रहा होता है कि कंपनी के संचालकों ने वेलेजली को बुला लिया है वापस इंग्लैंड। ठीक, और इस तरीके से ये जो दूसरा मराठा युद्ध होता है, इस दूसरा मराठा युद्ध का यहाँ पर समापन हो जाता है। ठीक, अब जो अन्य देशी राजा हैं, उनका अपहरण की नीति होती है। वेलेजली ने सहायक संधि के साथ साथ बहुत सारे देशी जो राज्य हैं, उनको कंपनी के संरक्षण में ले लिया है। लेकिन उसने अपहरण नीति के द्वारा भी कुछ राज्यों को अपने राज्य में, यानी कि अपने साम्राज्य विस्तार की नीति में बना लिया। जैसे पहला बात करेंगे अपहरण नीति के अंतर्गत कर्नाटक की। अपहरण नीति का जो सबसे पहला शिकार था वो कर्नाटक ही था। जैसे हमने सहायक संधि के पहले शिकार पढ़े निजाम, तो अपहरण नीति का पहला शिकार कौन था? कर्नाटक था। कर्नाटक में जो अंग्रेजी सेना का खर्च देने में जो कर्नाटक का नवाब था वो समर्थ था ना था नहीं, तो वेलेजली ने नवाब को पेंशन दे दी और उसके राज्य को कंपनी के राज्य में मिला लिया। तो ये काम हुआ यहाँ पर जबरदस्ती कर्नाटक के साथ। दूसरा काम जबरदस्ती हुआ तंजौर के साथ। तंजौर के छोटे से मराठा राज्य को भी 1798 में इसी तरीके से कंपनी के संरक्षण में ले लिया गया और वहां का जो राजा था सरफीजी, सरफीजी को चालीस हजार रुपए की वार्षिक पेंशन यहाँ पर दे दी गई। ठीक, फिर नंबर आया सूरत का। सूरत में नवाब की मृत्यु हो गई है 1799 में। ठीक, उसके बाद उसका भाई है वो नवाब बनता है, लेकिन जैसा वेलेजली ने उससे धन की डिमांड की थी, ये वैसा धन की डिमांड को ये पूरा नहीं कर पाता है, तो वेलेजली उसे गद्दी से हटा देता है और गद्दी से हटाने के बाद सूरत को कंपनी राज्य में शामिल कर लेता है। फिर बात आती है फर्रुखाबाद की। फर्रुखाबाद के साथ भी यही कुछ किया जाता है, पेंशन दे दी यहाँ पे फर्रुखाबाद के नवाब को और फर्रुखाबाद को भी यहाँ पर अपने संरक्षण में ले लिया। अब हम बात करते हैं, क्योंकि वेलेजली चला गया है इंग्लैंड, 1805 में वो चला गया है इंग्लैंड, जब द्वितीय मराठा युद्ध चल रहा था और उसके इंग्लैंड जाते ही समापन हो गया है। तो अब हम करते हैं वेलेजली का मूल्यांकन। देखिए, जो अगर ब्रिटिश साम्राज्य निर्माताओं की जब हम भी बात करेंगे तो उसमें वेलेजली का नाम जरूर आएगा, क्योंकि ये भारत में ब्रिटिश साम्राज्य स्थापना या ब्रिटिश सत्ता की स्थापना के उद्देश्य से ही इसने आया था और जितना उद्देश्य इसने निर्धारित किया था वो उस लक्ष्य को या उस उद्देश्य को पूरा करने में सफल भी रहा। इससे क्या हुआ, जो सहायक संधि इसने नीति अपनाई थी या जो सहायक संधि की थी, सहायक संधि के माध्यम से जो देशी राजा थे वो इसके अधीन हो गए, या दूसरे शब्दों में कहें इनकी स्थिति इस संधि के माध्यम से सुदृढ़ हो गई। अंग्रेजों को आंतरिक और बाहरी झगड़ों में यहाँ पर उनमें हस्तक्षेप करने का अधिकार भी मिल गया। साथ ही खुद अंग्रेज़ों को ये डर नहीं रहा कि उन पर कोई आक्रमण करेगा, क्योंकि जो नवाब हैं या राजा हैं वो उनके अंडर में है। जो देशी राजा है, इससे क्या हो गए, एक तरीके से विकलांग या पंगु वाली स्थिति में आ गए। उनके पास सब कुछ दिख रहा है, लेकिन कुछ है नहीं, क्योंकि सब कुछ सत्ता या नियंत्रण किसके हाथ में है? अंग्रेज़ों के हाथ में है। तो निर्भर करता है कि अंग्रेज़ संरक्षक हैं तो जो यहाँ के राजा थे वो विलासी हो गए हैं और अयोग्य हो गए हैं, क्योंकि युद्ध नहीं कर सकते, संधियाँ नहीं कर सकते हैं, अन्य व्यक्ति को बिना अंग्रेज़ों की मदद से नहीं यहाँ पर अपने यहाँ रख सकते हैं। तो बल्कि वेलेजली ने अगर मराठों के संदर्भ में बात करें, जब उसने मराठों को पराजित किया तो मराठों की जो पर, पराजय थी, इस पराजय ने वेलेजली की चारों ओर जय जयकार करवा दी, यानी कि उसकी जो प्रसिद्धि थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है। साधारण से शब्दों में कहें, इस हार से, यानी कि मराठों की हार से उसकी धाक जम गई। अब अगर थियोरेटिकल बात करें तो इस समय थियोरेटिकली जो अंग्रेज़ हैं उनका पूरे भारत पर प्रभुत्व स्थापित हो गया है। अब कार्यों के मूल्यांकन को अगर कंक्लूड कर दें हम, निष्कर्ष की बात करें तो क्लाइव ने ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना की एक नींव रखी थी। वारेन हेस्टिंग्स ने उसे सुसंगठित सुसंगठित किया, सुव्यवस्थित किया और वेलेजली ने उसे विस्तृत किया और उसकी मर्यादा और प्रतिष्ठा में लगातार उसके कार्यों से वृद्धि होती चली गई और भारत की एक सार्वभौमिक शक्ति के रूप में यहाँ पर स्थान अर्जित करा दिया गया। ठीक, तो ये था वेलेजली के द्वारा किए गए कार्यों का एक तरीके से मूल्यांकन। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे संक्षिप्त रूप में कॉर्नवालिस के विषय में, बार्लो के विषय में और मिंटो के विषय में। विशेष रूप से हम लॉर्ड मिंटो की बात करेंगे। परिचयात्मक रूप में हम जानेंगे कॉर्नवालिस वालिस और बार्लो के विषय में, आंतरिक और बाह्य नीति जानेंगे लॉर्ड मिंटो की। आज के वीडियो में हम इतनी बात करेंगे। अगले वीडियो में आपसे जल्दी मिलेंगे क्योंकि अगले वीडियो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। हम उसमें बात करेंगे 1813 के चार्टर की। तो इंपॉर्टेंट है 1813 का चार्टर, आप लगातार साथ बने रहिएगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, आप कमेंट जरूर कीजिएगा, प्रयास कीजिएगा जैसे आप हमसे इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से लगातार जुड़े हुए हैं, अन्य लोग भी इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से हमसे आपसे जुड़ सकें। और इसके लिए हम आपसे अपेक्षा करेंगे आप वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे। आप सभी का लगातार साथ बने रहने के लिए हृदय की गहराइयों से बहुत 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 धन्यवाद।